आपको बहुत बहुत स्वागय थे विच्छों आज हम लोग प्लास टेंथ में जो टॉपिक पर रहे थे अपना दो चर रास में राखे एक समय करां पुछ चाह continuity चाहल? एब मैंने आपको बहुत सारी चीजनी हैं उनका मैंने ग्राफी a मेटिड बताया है आपको प्रतिस्थापन विधी बतायी है और विदोपन विधी बतायी है कि लाश्ट जे मैंने आपको प्रतिस्थापन भी दीपत आई थी और मैंने उसकी पूरे एक्सरसाइस कंप्लीट भी की थी और मैंने आप से कहा था कि आपको अब उसमें कोई भी समस्य आओ किसी कोई प्राबलम हो तो आप लोग बड़ी इसली पूछ सकते हैं उसको हलांकि म किसी ने कोई कुछ अतनी प्राबलम मुझसे शेयर नहीं की तो मैं तो यहीं सुचूँगा के साइद आपको सबकुछ बड़ी इसली समझ में आ रहा है और आप लोग साल भी कर रहे हैं लेकिन अगर मैंने बोला है कि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप प्ल आप सोचल राज में राखी समझान में हम लोग जो साल करने का इंको तीन तरीके मैंने आपको बताये थे कि Elimination method मतलब बिलोपन वीदी बताई थी प्रतिस्थापन वीदी बताई थी अब हमारी तीसरी वीदी बांकी रहे थी प्रतिस्थापन वंजुरुकुनंग वीदी यह काफी अब लुक सालव करते हैं तो इस बीदी को आपको बहुत अच्छे से समझेए और इसको साल्व करने का प्रयास करिए आपको यी वीदी बिल्कुल समझ में आएगी बस आपको थोड़ा सा रहतना है कि आपका क्यान को शचाहिए और बहुत ही ऐदेंटिभ यह आप सकूझ करे तो बच्चों अगर वज्रुक बुणंद विजी की बात करते हैं तो आपको बताया कहें था दो चर्वास्त में रहेखिक समीकार में जो हमारा यूपत समीकार होता है उसका मानक रूप मैंने आपको बताया था A1X प्लस B1Y प्लस C1 इस इक पॉल्स टू 0 A2X प्लस B2Y प्लस C2 इस इक पॉल्स टू 0 यह आपकी दो यूपत समीकार में बच्चों होते हैं कि नहीं होते हैं ठेक है इसको हम लोग किस विजी से साहु करने जा रहे हैं वज्रुक बुणंद विजी से थोड़ी सी बात समझे है वज्रुक बुणंद विदी में साहु करने का एक तरीका होता है जिसके बारे में हमें इन दोनों समीकारों को बहुत पहले अच्छे दे समझना होगा उसके बात साहल में समझे बताईए जरा यहां पर यक्स का गुणंद को नविटा एक एवन इंटू मतलब एक है वाई का गुणंद क्या होता है बी होता है और सी आपका यह अचछव पर होता है तो बज्रबुणंद विधी में क्या तरीका होता है कि आप उसको समझे जैसे यह आपको जो भी दो यूपत समीकर दिये हों तो सबसे पहले आप उनको इसी फॉर्म में बना लें इस फॉर्म मतलब आपको उधर जीरो होना चाहिए अगर मैं बताता हूं कि आप अच्छव यह बिल्कुल कंफ्यूज मत हो जो यह ठीक है तो मैं जो बता रहा हूं कि वह उसको समझे कि आप सारे तन पहले धर लागर कि इसको इस रूप में बनाना दोनों समीकरणों को जो भी आपको दिये गए उसके बाद क्या पढ़ेंगे ध्यान से समझे कि अगर हम इसमें बद करते हैं जब दो चीजें बराबर में होती है इसलिए यहां पर इक्वल का साइं करते हैं ठीक है अब पताईए जरा कि यक्स का गुरांत कौन था तो जब भी एक्स लेंगे तो उसके नीचे इसका गुरांत नहीं आएगा मतलब ए नहीं आएगा क्या आएगा बी आएगा और सी आएगा एगा एगा चुकि यक्स का गुरांत तेश्टी उसके गुरांत नहीं राएगे बाकी दोनों कौन आएगे तो सुनिए ध्यान सब्सक्राइगा ने की बाकी दोनों रख लिए पीवन वीटू सीवन इतना सब को समझ में आएगा एकु नहीं रखा चुकि एस सब को बात समझ में आदें आगे आईए अचरपद 1 है तो अचरपद मत्तब यहां C है तो C को नहीं रखना बाकी दूनों को रखना है यानि A1, A2, B1, A बताईए बच्छों सभी को बात समझ में आगी ज़ाएं है एक बातका ध्यां रखिए आगा इसमें चक्री करम का ध्यां रखिए गारे ब Cream बात क्रम बात है तो B और C को रखा था कि ने रखा फिर मैंने B को अटाया था फिर उसमें आप लोग C और A रख सकते हैं तो आइसा नहीं कि आप पहले A रख दे ना पहले आप C रखें चुकि इसके बाद C आता है तो C1, C2, A1, C2 फिर आप जोने आँ है तो C1, C2 हटा था तो C1, C2 हटा था तो बचे A और B तो आपको A और B ही रखने B और A नहीं रखना जो पता चले आप इसको इधर रखने इसको इधर रखने वरना आपका सवाल ना हो जाएगा चक्रीगम का ध्यान रख दे जिससे खतम होता है उसी से सुनों होता है ऐसे द्यान रखने C1, C2 से खतम C1, C2 से श्टार्ट, A1, C2 से खतम A1, C2 से श्टार्ट इसको मायं रखिए रहे तो ये वेटा बात आई एक आपको इतनी बात समझ में यहाँ दै आप उसके बाद आप इसके बाद अमों रास मैं टार रहते हैं तो आप पहले से ही चूज कर लीजिए कि आप किस धुसा में पहले देखें माल्टिप्लाइंथ किस दिसाना आप पहले एसे लह करा आप को ही चूज़ करना पैसे गार ना चाहिता हूं तो ऐसे ही मुझे सब में कराना पड़ेगा सब ने, सब ने आप ऐसे ही यह रो लगा दी, ऐसे, ऐसे, पताईए बात समझ में आ रहे हैं, मैं लग सबसे पहले आप इसी का मल्टिप करेंगे, तो देखें बिटाईए क्या बनेगा, X अपान B1 C2, बीच में काय का साइन लगेगा, जब इसका मल्टिप्टाई हो जाएगा, माइनस करेंगे, B2 C1, is equal to Y upon C1 A2 minus C2 A2, is equal to 1 upon A1 B2 minus A2, बताईए बच्चों बात समझ जाए आगें कि नहीं, यह साइन लगाने का मत्तर रहे था, कि हम सबसे पहले इधर से मल्टिप्टाई कराएंगे, माइनस करके दूसरे को बात के लिखिए, तो बताई बस यह होगे, ऐसे आप कर देंगे, तो अभी तो यह सवाल था मानक रूप में था, लेकिन जब आपका सवाल होगा, तो आपको यहाँ पर A, B, O, C कि कुछ ना कुछ वाइदू दूदी होगा, तो बस उनको आप घटा दीजिएगा, घटाने के बाद में, एक बार इसको और इसको दे दीजिएगा, तो यक्स का मान निकल आए, एक बार इसको और इसको ले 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 ले, तो वाइक का मान निकल आए, समझ में बात आ रहिए, इसके साथ ही क्यों लेंगे चुकि यह अचारपद है इसमें और कोई वैरिलिबल नहीं है इसलिए इसको इसको लेकर के इसको क्रास मेर्टिप्लाइ करा करके यह कमान निकाल लीजिए इसको इसको लेकर के क्रास मेर्टिप्लाइ करा करके हवाई कमान निकाल लीजिए यह का सवाल पता रहा हूं मैं को हम सवाल उत्था देंग विछ वाज गणानद वीदिक प्वह सवाल नहीं में उत्था दें उस्से पुझे व्य स्वाल क्यों से सवाल नहीं कर देख सो उपको उपकिनाथ मैं जट्री समझें कैसे मैं साल उकरता हूं जितनी चीजें बताई हैं उतना आप ध्यान रखेंगे कोश्चन है आपका इरर देखिए यह है कोश्चन 5x प्लस 7y माइनस 31 इजिक्वल्स टू जीरो 7x माइनस 9y प्लस 13 इजिक्वल्स टू जीरो यह बिटा दो यूपल समीकर जिनको हम लोगों किस विली से साल उकरना है वच्र बढ़न विली से साल उकरना है चली रहे हैं इस्टार्ट करते हैं दोनों पहले से ही मानक रूप में सीरो एक्स सब्भी य प्लस 13 इजिक्वल्स कुछ को सीधर अपनी बढ़न भी दिखा जाईए यक्स अपान वाइपान वन अपान ठीक है बच्चों बताइए यक्स का गुरांद है तो यक्स का गुरांद नहीं देंगे मतलब यह डोनों लेंगे और यह दोनों दों तो 31 रखा और 13 रखा चिन्द ध्यान में रखिए चिन्द गलत नहीं होना चाहिए वर्ना कोश्चन यह गलत हो जाए वाई का गुणाम यह है तो यह नहीं लेंगे पहले यह तो माइनस 31, 13, 5 और 7 का यहा है सबको समझ में रहा है पछूं अचछत में आई यह दोनों नहीं लेंगे परें यह पेकिने यह तो सब को समझ में आ गया अब आप एक चिन्द लगा दीजिए कि आप पहले मल्टीप्लाई कहां से कर ला हूँ क्याल्कुलेशन सही होना चाहिए आपका अगर क्याल्कुलेशन मिश्टेक हुआ तो फिर आपका कोशन गज़त हो तो बटा यक्स अबान देखे ज़रा तेरा सक्ते 91 होता माइनस लगाया माइनस माइनस प्लस तेरा नमया 117 ऐसे रखे गया बाद समझ में आभी इज इक्वल्स तो वाई अपान तेरा सक्ते 91 हो गया माइनस लगाया तेरा पचे 65 हो गया इस इक वान अपान, पान नमा पाइटादिस हो गया, माइनस का साइन लगाया, सास तते इंचास हो गया, बात बच्चों समझ में आवी होगी, इसको इसमें माइनस कर दीजिए, 117 नियमते रटा दीजिए, तो 9 आपका इधर बचा और 17 से वोगैं, तो 26 हो गये, जा इनको जोल दीजिए, पांच और एक छाय हो गया नव छाय पंदरा हो गया माइनस का एक सब्सक्राइब बात समझ में आगे हो वान अपान इन दोनों को ऐड़ कर दीजिए नव पांच चौदा के चार हासिल लगा एक चार चार आठ और एक नव नाइटी फो बात समय में आगे हैं आप चलिए देखिए चुकि हम लोग वैद्वन निकालने जा रहे हैं तो इसको डिवाइट ही करना पड़ेगा लेकर को तो बटाए एक सबान जब एक सबान माइनस वानटी सिक्स इस इकवाज टो वन अपान माइनस नाइटी फो ठीक है बचों जड़ा देखिए यह थोड़ी सी बटा मिश्टेक है यह मैंने इसको 117 कर दिया है जब यह 31 है तो इसको आप सही कर लीजेगा या आपर मैं सही कर देता हूं नहीं होगा वह मुझे लगा यह नाइन मन्जा नाइन थीजा 279 है ठीक है ना और यह यहां पर भी दिखिए गलती हुई है 1355 यह हुआ यह साथ एकम साथ साथ 55 की स्माटिप्लाइब देगा सही से मैंने सोचा वह 13 है 217 है आएक बच्चो मैं इसको एरियस कर देता हूं यह फिर से देख लेते हैं एक बार चुकिए वही मुझे लगा साथ किल्कुलेशन कहीं गलत है तो फिर से देख दीजी एक बार तेरा सकते एक क्यान बे माइनस नव एकम नव नव तरिका सताइस यह 288 हो गया उसके बाद बेटा यह साथ एकम साथ 731 तेरा पच्चे 65 हो गया यह 945 हो गया और यह साथ सते 400 तो बेटा यक सबान आप इसको इसमें माइनस कर लेजिए 279 में आप 91 को माइनस करेंगे तो आपका 188 बेटा बच जाएगा वो भी माइनस का जब यक सबान माइनस करेंगे तो 217 में आप 65 को जोड़ लेगे तो 282 हो जाए गलता है और इधर आप इन दोनों को जोड़ लेगे तो 94 हो जाएगे तो देखें बचाए बात आपको समझ में आगे आप इसनी अपने क्या आप एक बार इसको इसको लेगो ना जब यक सबान माइनस 188 इस इक्वल्स टू वन अपान माइनस 94 बटाए इसको आप इधर बेजिए पहले तो बटाए एक्स इस इक्वल्स टू यह उपर जाएगा माइनस 188 इपान माइनस 94 डिवाइड कर देंगे तो देखें बटाए यहां से एक्स की वैलू आपकी क्या आ गई दो आगे है रचो और एक बार जब आप इसको इ माइनस 282 बटे माइनस 94 डिव इसको अप्पैक कर दीजिएगा तो यह आपका थ्री टाइम पे पुरा-पुरा त्रेहंसे हो जाए तो वाई की वैलू प्रिया यह देखें तो बच्चों क्वेस्चन आपको समझ में आ गया होगा तेखिए छोटी सी बात थी थोड़ा सा केल्गुलेशन था देखिए मुझसे भी गलत हो गया तो आपसे भी गलत हो सकता आपको प्रोसेस को समझ में आया होगा चिन्दों का ध्यान रखिएगा और फिर इस एक्सरसायज को सावग करिए ठीक है बच्चों अगर अभी पिस अक्सरसायज को दगा करके देखिएगा मैं आपकी इसको प्रिक्सिंड कर दूनगा एक्सरसायज थ्री डी की इसमें क्या हो सकती है तो मैं इसका एक और वीडियो बनाऊंगा उसमें इस समस्या को भी साथ है ठीक है बच्चों आज के लिए एतना ही मिलते हैं आप से नेश्ट कुलिए